नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि भगवान महाकाल के आशीष आशीर्वाद से आप बहुत ही अच्छे होंगे और अपने घर में मंगलमय होंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि अब आपके दुश्मनों की उल्टी चाल पड़ गई है। जी हाँ दोस्तों, और अब आप जिस बात से बेहद परेशान थे उससे सामना अब आपका होने वाला है। आने वाले अगले पांच दिनों के अंदर आप लोग जिस चीज से भाग रहे थे वे अब आपकी पूरी जिंदगी को बदल कर रखने वाली है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ये घटना आपके जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं लेकर आएगा जो इससे पहले शायद ही आपने देखी हो और आपने सुनी हो। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ही सही सुना है आपने। दोस्तों आप कई चीजों को लेकर प्रसन्न हैं और आप कई चीजों को लेकर आप बहुत ही दुखी भी रहते हैं। तो दोस्तों ऐसी मुसीबतों से यदि आप बचना चाहते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा ताकि हर समस्या से आपको छुटकारा मिल सके। जी हाँ दोस्तों, और एक उपाय भी बताएंगे जो कि दोस्तों इतना शक्तिशाली है कि जिसके बारे में हर कोई नहीं जानता है। जो जानता है वह किसी को बताता नहीं है। लेकिन दोस्तों हम ये देखते चले आ रहे हैं कि आप अपने जीवन काल में बहुत ही दुख और तकलीफ का सामना कर रहे थे और दोस्तों वह वही कारण था कि हर एक पहलू पर आज की इस वीडियो में विस्तार से बताने वाले हैं। दोस्तों आपके जीवन की सफलता के, आपके जीवन की असफलता, आपके हर एक उतार चढ़ाव, हर एक विषय पर गहराई से हम चर्चा करने वाले हैं। इससे भी महत्वपूर्ण दोस्तों ये बात है कि जिन लोगों के कुंडली में राजयोग निर्माण नहीं हुआ है उन राजयोग का सुख कैसे प्राप्त हो सकता है, कैसे आप अपने जीवन काल में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होंगे और आपके भविष्य के लिए बहुत ही ज्यादा लाभकारी साबित होंगे। तो दोस्तों इन्हें बिल्कुल ही मिस ना करें और थोड़ा सा समय निकालकर इस वीडियो को शुरू से अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देख लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ऐसा दुश्मन है जो कि आपके जीवन काल में आपको कहीं के नहीं छोड़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, और भगवान श्री कृष्ण जी ने भी यह बात कही है कि कभी भी अपने दुश्मन पर, अपने शत्रु पर दोबारा भरोसा न करना, क्योंकि जो दुश्मन है वह वही काम करेगा जो उन्हें पसंद है। एक बार मुंह से मीठा बोल देने से उनका स्वभाव नहीं बदलता, उनका आदत नहीं छूटता।
जी हाँ दोस्तों, उसका जो आदत है, जो चरित्र है, वह वही काम करेगा। तो दोस्तों समय रहते हो जाएं सावधान, क्योंकि दोस्तों इस दुश्मन ने, इस शत्रु ने आपको पिछले कई समयों से तंग करके रखा है। आपने देखा है कि पिछले समय में आपने कितनी मेहनत किया है, कितनी सारी समस्याओं का आपने सामना किया है और अपने जीवन काल में इतनी खुशियां हासिल की हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप इनसे अपनी खुशियों को नहीं बचा पाए तो दोस्तों ये आपकी सबसे बड़ी बेवकूफी होगी। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि समय रहते इस इंसान से आप अपने आप को बचा लें या फिर अपने जीवन काल से इस इंसान को बिल्कुल ही निकाल कर फेंक दें। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों इसी में आपकी भलाई है, आपकी जीवन काल की, आपकी घर परिवार की ही भलाई है। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आखिर कब तक आप अपने जीवन काल में इतनी सारी दुखों को झेलते रहेंगे। आपको भी तो जीने का अधिकार है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आपका मन बहुत ही स्वस्थ और साफ रहता है और आप हमेशा चाहते हैं कि किसी से भी ना लेना देना हो और ना ही लड़ाई झगड़े में पड़े और अपने जीवन काल में आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें और लोगों द्वारा मान प्रतिष्ठा प्राप्त करते रहें। जी हाँ दोस्तों, लेकिन दोस्तों इस दुनिया की सोच आपके जैसा नहीं है। आप चाहते हैं कि सभी के साथ मिलजुल कर रहें, लेकिन दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं, कोई ऐसा दुश्मन है जो आपके कार्यों से जलते हैं, आपके तरक्की से जलते हैं, आपके अच्छा रहन सहन, परिवार के साथ अच्छा मेल मिलाप से वह लोग जलते हैं और आप चाह कर भी उनसे पास रहना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि दोस्तों उनके अंदर आपके प्रति बहुत ही गलत भावना होती है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों समय रहते इस व्यक्ति को आप अपने जीवन काल से निकाल कर फेंक देना है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और दोस्तों शुरू से अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल ही ध्यान से समझिएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आप सभी को वह सभी महत्वपूर्ण जानकारी देंगे कि कैसे आप इस व्यक्ति को अपने जीवन काल से निकाल सकते हैं, कैसे आप इनकी पहचान कर सकते हैं कि आखिर यह व्यक्ति कौन है, आखिर क्यों ऐसा कर रहा है, यह क्या चाहता है। जी हाँ दोस्तों, ये दुश्मन दोबारा आप सभी के जीवन काल पर ना आए, इनके लिए दोस्तों आपको बहुत ही खास मंत्र बताएंगे और अपने जीवन काल को इस व्यक्ति से कैसे बचा सकते हैं। तो दोस्तों सभी जानकारी बहुत ही गहरी तरीके से ग्रह गोचर के अनुसार बनाए गए हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि यह समय आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान महाकाल के आशीष आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या क्या खुशखबरी, क्या क्या बदलाव होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा उससे पहले दोस्तों, जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल लिखेंगे, दोस्तों महाकाल का आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। खुशियां आना आपके घर में प्रारंभ हो जाएंगे। तो दोस्तों जरूर ही लिखिएगा और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं भोलेनाथ के एक बहुत ही अच्छे ज्ञान से। और यह ज्ञान अगर आप अपने दिमाग में बैठा लिए तो दोस्तों आपको आगे चलकर कोई भी दुख तकलीफ, कोई भी समस्या नहीं आएगी। जी हाँ दोस्तों, कि दोस्तों भगवान भोलेनाथ हमेशा अपने भक्तों से यह बात कहते हैं कि शिकायत बंद करो, अपनी तरफ देखो और जहाँ जहाँ तुम्हें दुख पैदा होता है उसे खोजो। गौर से तुम्हारे भीतर ही उसकी कारण मिलेगा। उन कारणों को छोड़ दो, क्योंकि जिनसे दुख पैदा होता है उन कारणों को किए जाने का क्या प्रयोजन है। जिनसे सिर्फ जहर के फल लगते हो उन बीजों को क्यों तुम बोते हो। और दोस्तों आप भी अपने जीवन काल में ऐसा कर रहे हैं। जो व्यक्ति आपको लगता है कि ये आपके शत्रु हैं, ये आपसे अच्छा हो ही नहीं सकता, फिर भी दोस्तों आप उनसे बात क्यों करते हैं। आज ही उन्हें अपने जीवन काल से निकाल कर फेंक दें, क्योंकि आगे चलकर ये धोखा ही देंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भगवान भोलेनाथ का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में इनके लिए लिख दें जय भोलेनाथ। दोस्तों भोलेनाथ का आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आखिर यह कौन व्यक्ति है जो आपको ये दुनिया से उठाना चाहता है। कि दोस्तों चोर को खांसी और संत को दासी मुसीबत में डाल देता है। प्यार देने से बेटा, बिगड़े भेद देने से नारी, लोभ देने से नौकर, बिगड़े धोखा देने से यारी। जी हाँ दोस्तों, गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित्त मिले तो चेला बनाओ, मन मिले तो मित्र बनाओ, वरना रहो अकेला। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों अब बात करते हैं कि आप अपने जीवन काल में अभी तक पीछे क्यों हैं, अब अपने जीवन काल में आगे बढ़ क्यों नहीं पा रहे हैं, क्या गलती आप कर देते हैं जो कि दोस्तों दुनिया भी आपको एक अच्छा इंसान नहीं समझती। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि जो आपके गुप्त बात होती है, जो राज की बात होती है, जो दोस्तों आप अपने जीवन काल में जो आगे काम करना चाहते हैं, सीक्रेट बात करना चाहते हैं, तो दोस्तों वह अपने दुश्मन को, साथी को बता देते हैं। जी हाँ दोस्तों, इससे भी दोस्तों आपके जीवन में बहुत ही बड़ा नुकसान हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इन बातों को आप बिल्कुल ही ध्यान रखें। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आपको अब कौन से मंत्रों को, कौन से उपायों को करना चाहिए, साथ ही आपके जीवन काल में कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए। तो आइए दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से।
दोस्तों, आपको बता दें कि पिछले कुछ सालों से इस राशि के जो लोग हैं, जो आपके जीवन में सबसे ज्यादा परेशान हैं, जी हाँ दोस्तों, वर्तमान में विश्व में कुल जितनी भी राशियां हैं, समस्त राशियों में से आपकी ही एक राशि एकलौता ऐसी है जिनके पिछले कुछ वर्ष बहुत ही ज्यादा दुखद बीते हैं और साथ ही दोस्तों बहुत ही मुसीबतों का सामना भी आपने किए हैं। ऐसे में दोस्तों आप लोगों को बताना चाहेंगे कि दोस्तों यह समय आपकी ग्रहों की जो परिस्थिति है वह दर्शा रही है कि आज रात 12 बजे से आपके ऊपर तांत्रिक क्रियाएं कुछ लोग करने वाले हैं। यूं कहें तो दोस्तों आपकी जीवन काल में संकट आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, परंतु दोस्तों इस बार जो आपके ऊपर संकट आने वाले हैं, जो मुसीबतें आने वाली है, इनमें आपकी ही गलतियां छुपी हुई दिख रही है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि दोस्तों आपका नेचर बहुत ही सीधा होता है। जो भी आपके मन में आते हैं दोस्तों आप कभी भी उन्हें मन में दबाकर नहीं रखते। आप अपने परिवार के साथ बातों को तो शेयर करते हैं जो भी आप अपने जीवन काल में चाहते हैं, लेकिन दोस्तों इनके साथ ही साथ जो भी आपके संगे संबंधी हैं, जो भी आपके पास रहते हैं, जो भी आपके दिल के करीब रहते हैं, दोस्तों आप भी उनसे अपने जीवन की जो भी बातें हैं, जो भी आने वाली क्रियाकलापें हैं, उन सभी की जो बातें हैं अपने जीवन काल में आने वाली योजनाओं के बारे में सभी को बता देते हैं। तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह आपकी गलती है और इन्हीं के कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल में जो भी समस्या आ रही है यहीं से शुरुआत होती है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि सबसे पहले व्यक्ति आपके बारे में जानता है कि आप किस प्रकार के इंसान हैं। फिर दोस्तों धीरे धीरे आपके साथ रहकर उनका देखने का नजरिया बन जाता है और दोस्तों वे आपसे ही जलनशील की भावनाओं से बहुत कुछ करने का प्रयास करते हैं और दोस्तों आप इन बातों को समय समय पर नजरअंदाज करते आ रहे हैं। दोस्तों याद कीजिए कि पिछले समय अंतराल में भी आपके जीवन काल में ऐसे कई लोग आए हैं जो कि आपके साथ रहकर आपको धोखा भी दिए हैं और कोई ऐसा भी लोग है कि दोस्तों धोखा देने के बाद आपसे मिलने की ये बहुत ही प्रकार के कार्य भी किए हैं। आपके सामने अच्छे बनने के कार्य भी वो लोग करते हैं और दोस्तों बहुत ही प्रकार के कार्य भी किए हैं। आपके सामने अच्छे बनने के कार्य भी वो लोग करते हैं और दोस्तों फिर आप उनके दिल को उनके आगे हार बैठते हैं। तो दोस्तों ये आपकी सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि दोस्तों भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि किसी भी इंसान को एक बार माफ करके अच्छा इंसान बन जाओ, लेकिन दोस्तों दोबारा उन पर विश्वास करना जीवन की सबसे बड़ी गलती होगी, क्योंकि दोस्तों जो इंसान जैसा था वह वैसा ही रहेगा। आप उन पर बिल्कुल ही विश्वास ना करें। तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में इन बातों को याद रखना है कि जो इंसान आपको जीवन काल में कभी भी धोखा दिए हैं, कभी भी आपको छल किए हैं, तो दोस्तों उस इंसान की अब एक बार सिर्फ पहचान करना है और दोस्तों उनसे आपको दूर जाना है। जी हाँ दोस्तों, उनसे आपको बात भी नहीं करनी है, जिससे दोस्तों आप उनको अपने जीवन काल में निकाल सकते हैं। और दोस्तों यही लोग होते हैं जो दोस्तों आपके साथ रहकर आपके ऊपर छल करते हैं, आपके जीवन काल में एक प्रकार के टोने टोटके करते हैं, जिनसे दोस्तों आपको क्षति, आपको नुकसान होते हैं। तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में इन बातों को याद रखना है, गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है। इसके उपरांत दोस्तों आपके लिए आपके जीवन काल में एक और ऐसी बातें हैं जो कि आपके लिए सटीक हैं कि दोस्तों कोई भी इंसान जब आपसे कुछ रुपया मांगते हैं, जी हाँ दोस्तों, कोई भी इंसान इमोशनल होकर आपसे कोई कार्य करने के लिए कहता है तो दोस्तों आप इन्हें बिल्कुल भी उन्हें मना ना कर पाते हैं। दोस्तों ये आपकी जीवन की सबसे बड़ी गलती है। तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में इन बातों को ध्यान रखना है। जब भी कोई इंसान अपने दुख लेकर आपके पास आ जाता है तो दोस्तों उन्हें ना कहने की हिम्मत आपको अंदर नहीं होती है। लेकिन दोस्तों आप इनके पीछे की बात को छानबीन नहीं करते हैं। जहाँ दोस्तों कई बार ऐसे ही लोग हैं जो कि दोस्तों आपको धोखा देने के चक्कर में रहते हैं और फिर दोस्तों आप जब उनको पैसे दे देते हैं तो दोस्तों फिर कई दिनों के बाद आप देखते हैं कि आप उनके नज़रों में बुरे बन चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आप अपने जीवन काल में इन बातों को ध्यान रखना है कि पैसे से लेन देन आप ना करें, क्योंकि दोस्तों आज की इस दौर में पैसा बहुत ही अच्छा है तो एक तरफ से बहुत ही बुरा भी है। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पैसे हमारे जीवन की सभी इच्छाएं पूरी करती है, वहीं दोस्तों दूसरी ओर हम किसी को पैसे देते हैं तो दोस्तों हम चाहे कितना भी अच्छा कार्य क्यों ना कर लें, दोस्तों हम उनकी नज़रों में आखिर गिर ही जाते हैं। वे हमसे नज़रें चुराने लगते हैं। जितना पहले बात करते थे दोस्तों वह बात करना छोड़ देते हैं। तो दोस्तों ऐसे जीवन की हालात हो जाती है। तो दोस्तों आप इन बातों को ध्यान रखें। अगर आप दोस्तों इनमें कोई भी कार्य करते हैं तो दोस्तों वह व्यक्ति आपके लिए कुछ गलत कार्य कर देता है। तो दोस्तों आपको इन बातों को बहुत ही ध्यान रखना चाहिए कि अपने जीवन काल में कोई भी करीबी लोग से पैसे लेन देन ना करें, तो दोस्तों आपके लिए अच्छा रहेगा। जी हाँ दोस्तों, जहाँ तक हो सके आप समय इन्हें दे सकते हैं, यह आपके लिए बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों इन बातों को आप अपने जीवन काल में ध्यान रखें, क्योंकि दोस्तों ऐसी ही गलतियां होती है जो कि आपके जीवन काल में आप करते आते हैं और दोस्तों वो आगे चलकर वही गलती विशाल रूप धारण करके आपके जीवन काल में कई प्रकार के समस्याओं का कारण बन जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, और यही लोग आगे चलकर आप सभी के जीवन काल में टोने टोटके करवाते हैं, भूत भी छोड़ देते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत प्रकार के जो इनके ऊपर हो सकती है वे सभी कार्य आपके ऊपर ये करने लगते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आपके जीवन काल में आपके घर परिवार में किसने जादू टोना किया है और आखिर इनसे बचने के लिए आपको कौन से उपाय को करना चाहिए। दोस्तों सर्वप्रथम आप सभी को बता दें कि अगर आपको लगता नहीं है कि आपके घर में किसी का नजर दोष है, किसी का काला जादू है, तो दोस्तों आपको करना क्या है कि तीन लाल सूखी मिर्च लेकर दोस्तों उन्हें आग में जला दें और जलने के बाद अगर वह धुआं गंध नहीं करता है तो दोस्तों आपको समझ जाना है कि आपके घर में किसी का जादू टोना हुआ है।
जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इनसे बचने के लिए आपको कौन से उपाय को करना चाहिए? दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप एक मुट्ठी चावल हाथ में रखकर इक्यावन या फिर 108 बार ओम नमः शिवाय का जाप करके पक्षियों के लिए घर से बाहर में वह चावल डाल दें। इस नियम को 21 दिन तक दोहराएं। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा और शांति आएगी। और दोस्तों घर परिवार में किसी प्रेत आत्मा का साया है या फिर किसी ने काला जादू कर दिया है, दोस्तों उनका नकारात्मक प्रभाव धीरे-धीरे खत्म होने लगता है और घर का वातावरण बहुत ही ज्यादा प्रेमपूर्ण होने लगता है। और दोस्तों हम आपको एक मंत्र भी बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आपको अपने जीवन काल में करना है। जी हाँ दोस्तों, शह ओम नमः भगवते रुद्राय नमः, कोशिशी नमो ज्योति मंथ गाय नमो रुद्राय नमो सिद्धि स्वाहा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो। यदि अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और दोस्तों इनके लिए लिख दें जय माँ काली। और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।